इवियम बंद होना चाहिए यदि भारती जनता पार्टी के दबाव में मुख निर्वाचन धिकारी इवियम को नहीं बैन करते हैं तो हम लोग रेलबे को रोकेंगे सड़के जाम होंगी यहां तक कि हम लोग का न्यायले भी बंद होगा जब तक इवियम नहीं बंद होगा यहां से इवियम की उत्पत्ति होई है वहां की जन्मानस नने वहां की आम जनता ने यह पुकार लगाई कि इवियम से चुनाव नहीं होना चाहिए ब्लेट पेपर चुनाब होना चाहिए पोड़ों सबको सिच्छित कर रहे हैं गावदेश में गली-गली कम्हले-गया रह बात आती है कि जितना वोट पड़ा उससे कहीं जाता वोट मसीन में निकला तो इसलिए मसीन हटना चाहिए जब तक हम लोग की लड़ाई चलती रहेगी अगर सम्मिधान हो गया लोगतन हुआ तो हम पहुंच जाएंगे मनुस्वति में नहीं हटा रहे हैं और जो है बाकी पाइटियों को हराने के लिए इवियम को है किये हुए हैं दो हजार चार हजार बोट से हमारे प्रत्यासी चुना हा रहे हैं दो सो तीन सो बोट से ऐसे कैसे हो सकता है लोग तंत्र की हत्या हो रही है किसके वज़े से इवियम की वज़े से अगर इवियम हटा देश बचाओ का नारा लगातर तमाम अधिवक्ताओ द्वारा लगाया जा रहा है और वहीं पर दूसरी हो इवियम हटाओ देश बचाओ तमाम ऐसे नारे इनके लगातार लग रहे हैं और आपको बताने का प्रियास करूंगा कि यह लोग लगातार हाई कोर्ट से निकल कर अभी यहां पर सिविल कोर्ट तक पहुच गए हैं और यहां पर डियम साब को ग्य करना चल रहा है तो क्या आप लोग चाहते हैं क्या होना चाहिए निश्चित तोर पर भी इवियम बंद होना चाहिए यदि भारती जनता पार्टी के दबाव में मुख निरवाचन अधिकारी इवियम को नहीं बैन करते हैं तो हम लोग रेलबे करो करेंगे सड़के जाम हो होंगी यहां तक कि हम लोग का न्यायल भी बंद होगा जब तक इवियम नहीं बंद होगी तमाम लोग आपके साथ में खड़े हैं पर नेता कहा है जिसके लिए तमाम यह चीज़े हो रहे हैं यह अधिवक्ताओ का मामला है जब पढ़े लिखे जागुरुक परसन है यहां चुनाओ ją क्यों क्या कहिएगा कि विल्ट पेपर से चुनाओ किया जाए अगर इविम बंद हो तो यही maior की बनती है तो जाहे जिसकी सरकार बने को सरकार से ब्रहनाव फ्रुट से पर में वी ये जो EVM मसीन है एक electronic device है उस electronic device को निश्चित तवर पे जिस तरीके से हम tv के तीवी इसको को जो है remote से कंट्रोल कर सकते हैं फीक वैसे ही EVM मसीन को भी पार्व हम remote से कंट्रोल कर सकते हैं इसमें कोई दवराय नहीं है इसको सिर्फ हम नहीं के बोल रहे हैं सिर्फ हमारे द्वारा यह नहीं कहा जा रहा है पूरे 20 के जितने भी डेवलप कंट्री हैं जिनके जहां से इवियम की उत्पत्ति होई है वहां की जन्मानस ने वहां की आम जनता ने यह पुकार लगाई कि इवियम से चुनाव नहीं होना चाहिए बैलेट पर से ही चुनाव होता है तो हम लोहों की डिमांड है सरकार जाहिए बैलेट पर से चुनाव कराई यह तो हमारी जन आवाज है निस्ची तो पर वो चुनाव वारियों के पास पहँचनी चाहिए और चुनाव निश्पच्छ जो है ऑड़्य reflect से बैलेट पर सो होनी जिसमें को चुना खम और नहीं हो सकता है जहां के जन्व दाता है 우리 हो सकता है अगर आप बैलिट से ओर देते हैं तो उसका अलग बीशाय होता है यहां पर चुई है कि हम वोट दे रहे हैं हम अपनी जिसको सरकार चुनना चाहती हैं बटन वो दबा रहे हैं लेकिन पता चला कि हमारी वोट कहीं तो और चली जाए उसका क्या प्रमाल है कि हम जहां दे है कि वोट हम देते कहीं और है पर जाता बीजेपी तो जब किसी कुनाई बहुता है जो है एब यह मसीन हटा के वेलबर पेड़ से चुनाव करा दे पर अगर ऐसा कुछ होता तो बीजेपी के ही सामसतों विधायक नहीं बनते नहीं तो वह क्यों विरोद करेंगे वहीं लो अब हो रहा है उसको लाप और थोड़ी नहीं रोट करेंगे विरोद तो जनता कर रहे हैं और हमारे अधिवक्ता कर रहे हैं तो इसलिए जो आए भीम हटाए और बैलेट पेपर से चुनाव करा रहे चुनाव यह को यह चीज करना चाहिए क्या कहेंगे विए मटाय जाए सब्सक्राइब करेंगे और इंजीनियर होने के नाते बता रहा हूं कि इलक्ट्रानिक डिवाइस है और घर बैठे इसको हाइक किया जा सकता है इसमें चुचिप लगी है कि दुनिया के किसी कोने से बैठ करके इसको आप हैक कर सकते हैं और चुना आयोग जो है सोर्स कोड़ है बता नहीं रहा है वो बता दे देखिए हैं बता देते हैं कितने लोग हाजिर हो जाएंगे दिल्ली के जंतर मंतर पे भानुपरताप दिवक्ता द्वारा वहां पे लाइव दिखाया गया है कि वीम हैकिंग कैसे होता है तो के अंदर सिच्छा की थोड़ी कमी है इसी वजह सरकार उसका फाइदा ने रही है तो आप सबको सिच्छित कर रहे हैं गाउदेश में गली-गली महले-महले कि यह यह वीम जो है यह वोटों की चोरी कर रहा है आप भारत के लोगतंत के हत्या हो रही है और संभीधान के हत् सब्सक्राइब करो वरना कुर्सी खाली करो 2024 लोग सभा चुनाओ जल सामने नजदीक में है पर क्या लोगों को आप लोग जागरूप कर पाएंगे बिलकुल कर पाएंगे जागरूप यह अब लहर चल पड़ी है और आम जनता जो है खिलाप खड़ी होगी जैसे गोरे अं इलेक्टरानिक डिवाईस है की जा सकती जब आप बैंकों के खाते है करते हुए देखे जा सकते हैं तो यह वोटिंग मसीन क्यों नहीं है की जा सकता और इससे देखिए तमाम जगा यह बात आती है कि जितना वोट पड़ा उससे कहीं जाता वोट मसीन में निकला तो इसका इवियम मसीन हटना चाहिए जब तक इवियम मसीन नहीं हटेगा तब तक हम लोगों की लडाई चलती रहेगी जी अधिवक्ता समाज क्या इस सरकार से संतुष्ट नहीं है नहीं सरकार की बात नहीं है बात इवियम की है इवियम से जो वोट की धाधली हो रही उसकी समस्या सरकार की समस्या सरकार की बाद तो बाद में करेंगे लेकिन अभी जो समस्या है इवियम का जिससे वोट की मारी चोरी हो रही है और लोकतंत्र की सुरक्षा नहीं हो पा रही लोकतंत्री प्रक्रिया सही नहीं चल पा रही है हमारी समस्या उससे है सरकार किसी की भी बने लेकिन चुनाव वैलेट पेपर से हो इसे नहीं होना चाहिए इवियम से इस बार चुनाव वैलेट पेपर से करा जाए सभी अधिवक्ता समाज ये तमाम लोग की यही माग है अभी यहाँ पे क्या अध्यक्ष है क्या नाम हो आपका क्या कहेंगे सर लोग सभाद दोजर चुनाव को लेकर आज दिवक्ता समाज काफी क्रोधित होकर आज रोट पर उतर चुका है दिल्ली के जंतर मंतर से धरना चालू हुआ आज हाई कोट प्रियाग राज में देखने को मिल रहा है क्या कहेंगे आज लोगतंत सम्मिधान की चांट तक चांट तक कंड्रोल कर लेते हैं एक लाटाइट डिवाइस है अब टैनिवाइस नूम्बर टू फॉन लिया है इसमें टाइम लगाते एलान का यह और लगाते जो टाइम हम इसको फेड कर देंगी प्रोगाम कर देंगे ठीक्ति टाइन को विलान बजेगा उसके यह लोग एक सवाल आता है किसा आप जीत के वहां भाव के जब बड़ा लाब होने लेने कोता है तो चालाग लोगो होते हैं वो छोटे लाब दे दिखाने के लिए भरम खतम हो जाए मेडिया के साथी में कहते पाए गए किसा आप वहां को जीत के अगर इवंकर तो ती जिए सब्रेंसे कट रहा है और अब नियुक्त कटाए इनको जीता रहा है कि को यह हुआ फ्री योव्य और इंपल को साहितों हुद्ध मसुक्त कर रही है कि मतल तरीष के सब्सक्राइब मतजाथा ऐस बलबोट कर रहा है डिको को दालना है साफिकी कान में जूने तकलत्त आफे इसके आधिर चलागुनी में वह सरकार का एक सुट्री कालकम है इसे बनाया इवियम आज उसी के देश में चुनाव नहीं हो रहा है इसी से बाते नाराज तमाम अधिवक्ता इस वक्त रोड़ पर उतर चुके है धरना पे धरना दे रहे हैं यहां पर कुछ महिला डोकेट है उनसे भी थोड़ा बातचीत करेंगे क्या नाम है लोग सभाज चुनाओ 2024 को लेकर आज एधिवक्ता समाज काफी क्रोधी तो गुस्से में दिख रहा है और रोड पर उतर चुका है लगातार इवियम हटाओ देश बचाओ लोकतंत्र हटा है लोकतंत्र क बचाने के लिए यह जानना चाहते है जब देश की जनता चाहती है कि बैलट पेपर से चुनाओ तो इनको क्या दिक्कत है इनको क्या दिक्कत है, कुछ ना कुछ तो लोचा है ना इसमें, कुछ ना कुछ गड़बर है कि EBM नहीं हटा रहे हैं यह और बाकी पाइटियों को हराने के लिए EBM को हैक किये हुए हैं, हैं तो हजार-चार-बोट से हमारे प्रत्यासी चुनाव रहें 200-300 बोट से ऐसे कैसे हो सकता है इवियम हटाया जाए इवियम हटाया जाए हम सब लोग इसके लिए बहुत धरने करेंगे अंदोलन करेंगे देश में ऐसे नहीं चलेगा कि अगर अगर इवियम नहीं अटाया नहीं थी कि यह इतना है खो रहा है एक टेक्निकल जानकारियां कम थी लोगों को पहले बैलेट पर चुना होता था फिर चुना होता था ऐसा तो नहीं था कि बैलेट पर से हुआ तो वो नहीं जीते यह कोई अन्य पार्टिया नहीं जीती है हम नहीं जीते तो जब जनता च सब्सक्राइब जाता है तो इस बार क्या कहेगा इविए मैं बैलेट पेपर चुना होगा हम लोग बैलेट पर चाहते हैं हमारा जो भी हमाई पार्टी हमारा दल और हम लोग सब्सक्राइब जान रहे हैं कि लोग तंत्र की हत्या हो रही है किसके वज़े से इवियम की वज़े से अगर इवियम हटा दे अगर उनको फैत है इस बात पर कि मैं जीत रहा हूं जनता उन्हें जीत रही है तो हमें कोई परिशानी नहीं अगर वह एक ही चीच कर दे सिर्फ बैलेट पेपर से चुनाव करवा दे और वह चुनाव में जीत हो जाएगी तो अ जनता चाहती है जो चाहती है जनता जो चाहती है तो आप सही काम करिए जिसे जनता आपके उपर विश्वास रखे और आप बैलेट पेपर से चुनाव करा कर ये दिखा दीजिए ना कि मैं जो हूं साफ सुत्रा हूं कोई इसमें गोल्ट गर आबाला नहीं है यह बटन सही है अगर अगर आप उससे चुनाव करा देंगे तो इस वार बैलेट पेपर हाँ जी हाँ बैलेट पेपर से होना चाहिए चुनाव फिलाल भी आपको बतादू यहां तमाम अधिवक्ता के साथ में यहां पे तमाम महिला एडोकेट अधिवक्ता है और महिला समाज की यहां लोग हैं इसे बातचीत किये बातचीत कर काफी जानने का प्रयास किये फिलाल आपकी क्या रहा है एक प्यारा सा कमेंट जरू करिएगा लोग सभा चुनाव को देखते हुए फिलाल मिलते हैं किसे और दूसरे वीडियो में तब तक लिए जैए जैबा